यह कहानी है एक गाओं के लड़के की घर की मजबूरी और पैसों की कमे की वज़े से वह दूर शहर काम करने के लिए जाता है ताकि वहां से वह कुछ पैसे कमाये जिससे उसका और उसके घर वालों का खर्चा पूरा हो वह लड़का काफे दिनों तक काम की तलास करता है और आखिकार उसे काम मिल जाता है वह लड़का अपना सारा काम पूरी इमानदारी और मैनत से पूरे दिन रात करता है या देखकर उसका मालिक बहुत खुश हो जाता है अब छे महीनों तक ऐसे ही चलता है छे महीने बाद वो लड़का अपने मालिक को कहता है अब मैं कुछ दिनों के लिए वापस अपने घर जाना चाहता हूँ और उस लड़के को पूरी उम्मीद थी कि उसका मालिक उसे घर जाने से नहीं रोकेगा लेकिन उस लड़की के सोच से विपरीथ उसका मालिक कहता है नहीं तुमें दो महिनों का थोड़ा और काम करना है फिर उसके बाद अपने घर जा सकते हो लड़के को थोड़ा गुसा आता है लेकिन वो अपने गुष्चे को सांत करके मालिक से पूशता है बताए मालिक कौन सा काम है उसका मालिक कहता है हमें एक घर खरीदना है तुम पूरे शहर में घुमो और तुमें जो सबसे अच्छा घर लगे वो खरीद कर लाओ और जैसे यह काम खतम हो जाता है तुम वापस अपने घर कुछ दिनों के लिए जा सकते हो यह सुनकर वो गाओं का लड़का खुश हो जाता है और जल्दी जल्दी घर को खरीदने का काम खतम कर देता है वह मालिक के पास जाता है और कहता है मैंने सबसे अच्छा घर आपके लिए खरीद लिया है मालिक हैरान हो जाता है और कहता है सिर्फ दस दिनों में तुमने अच्छा सा घर खरीद भी लिया गाउं का लड़का कहता है हाँ ये घर काफी बढ़िया था इसलिए मैंने खरीद लिया और कहता है कि क्या अब मैं अपने घर कुछ दिनों के लिए वापस जा सकता हूँ मालिक कहता है नहीं तुम सिर्फ दो दिनों के लिए अपने घर वापस जा सकते हो गाउं का लड़का कहता है अरे मालिक मुझे गाउं जाने में ही एक दिन लगेगा तो कैसे भला मैं दो दिनों में वापस जाऊं मुझे मेरे परिवार के साथ वक्त भी तो भी ताना है मालिक खुश कर कहता है कि अब तुमसे हमेशा अपने परिवार के साती रहोगे जो घर मैंने तुमाए खरीदने के लिए भेजाता वो मैंने तुम्हे और तुमारे परिवार के लिए मेरी तरफ से तौफ़ा है यह सुनकर वो गाव का लड़का खुश होने के वज़े मायूस हो जाता है और कहता है अगर मालिक आपने मुझे पहले का होता कि यह घर आप मेरे लिए खरीद रहे हो तो मैं थोड़ी और जानकारी प्राक्ट करके इससे अच्छा घर खरीदता मालिक ने कहा मैंने तो तुम्हें दो महिने का वक्त दिया था तुम्हें दस दिन में घर खरीद कर अपना ही नुक्षान किया इसी तरह जिन्दिगी में भी हमारे साथ यही होता है कहानी में जो मालिक था वो असल में वक्त था और हमेशा वक्त जाने के बाद कहते हैं कि अगर मुझे पता होता तो मैं इससे भी अच्छा कर देता इसलिए आप जिन्दिगी में जो भी कर रहे हो उसे पूरे जुनून और मेहनत के साथ कीजिए क्या पता आज जो आप काम कर रहे हो वो आने वाले समय में आपकी जिन्दिगी बदल दे